केरल मा एक मोटी दुर्गटना थाई जेमा लैंडिंग दर्म्यान फ्लेन लपसी पड़िऊ शे दुबई थी आवेलू एर इंडिया नू फ्लाइट एरपोट उपर लपसी पड़िऊ आकटना मा बै पाइलोट साही चाउद लोकोना मौत थाई आशे फ्लाइट मा कुल एक सो 23 लोको इजाक्रस थाया शे को जीकूर खातेया दुर्गटना बनी के जैमा चाउद लोकोना मौत ना समाचार सामया वी रहा शे जैमा पाइलोट ना पण वृत्यू थाया शे उलेखनिया चे के एरिन्या निया फ्लाइट दुबई थी आवी रही हतिया ने भारे वर्साद ना कारणे रन्वे पर लेंडिंग दर्म्यान आ प्लेन लपसी पड़िवो तु आने प्लेन ना बै भाग थे गया हता तो लेंडिंग दर्म्यान प्लेन लपसी पड़ता दुरकटना सरजाई जेमा चाउद लोकों ना मौत है आशे जारे 123 मुसाफरों ने इजा पोहँची शे राइट माकूल 135 मुसाफरों ने चा क्रू मेंबरों पन सवार हता हाँ समगर मुद्दे डीजी सीए तपासना पण आदेशा प्याशे उलेखनी है चे के जी जागरस्त शे मुसाफरों तेमा थी 15 लोकों नी हालत वदू गम बीर शे तमामने तातकालीक सारवार माटे होस्पिटल माँ पण खसेडवाम आए वैशे तो हाँ समगर मुद्दे त्वीट करीश है अने अकटना माँ चेरी ते मुसाफरों पृत्यू पामया चे ते मुद्दे दिलगरी पन व्यक्त करीश है अपने जड़ा में दिये के केरल ना कोजी कुर खाते आ लैंडिंग दर्म्यान तुर्कतना सरजाई जमा भारे वर्सादना कारणे रन्वे उपर थी प्लेन लपसी पड़ी हो तू अने लपसी परताज प्लेन ना बे भाग थे गया था समगर प्लेन बे टुकडा मां वेंचाए गई हो तू तो गटनानी चान थाया बाद लोकों मा अपन एक प्रकार नो अफ्रात अपड़ी नो माहोल सर जाए हो तो दुबई थी आवी रहेलू प्लेन केरल ना कोजी कुड ना रन्वे खाते तुटी पड़ी हो तू तो आज वीशे वदू जानकारी लईशू अमारा समगर दाता रजनिश रंजन पासे थी रजनिश इस प्रकार से ये दुर्गतना हुई है और खासकर के गरीप्रदान अम बिल्कुल देखिए 14 लोगों की मौत की आधिकारी कोश्टी हुई है और इसमें दो पाइलेट भी शामिल है निश्यतोर पर बहुत ये दरदनाएक घटना हुई थी ये बताया जाना कि 15 के आपकास में लोड है जो बहुत गंबीर रूप से घायल है और उनका इलाज चल र है एक बहुत त्रास्टी पूर्ण दुर्खटा आप कह सकते हैं प्रदान मंतरी से लेकर ग्रीव मंतरी और तमाम जो बड़े नेता हैं देश के उन्होंने इस पर अपना दुख चताया है उमीद यहीं कि जा रही है कि जिनका इलाज चल रहा है जो अस्पताल में है उनको ठीक किया जाए उनको बचाया जाए लेकिन इस घटना में 14 लोगों की मौत कुई है यह अपने आप में बहुत अन्फॉर्टनेट है बीजी सीय ने जाज के आदेश दे दिये हैं और ग्री मंतरी ने जो ट्वीक किया था उसमें यह जानकारी अउनोंने दिये कि NDRF को निर चुकी है जो राहत और दचाप का काम है वो चल रहा है अस्थानिये लोगों की मदद से लोगों को निकाला गया था बहुत बई संक्या में लोग वहां पर जमा हुए थे और उनकी मदद से ही अनज़्दी की अस्पतालों में यात्रियों को भर्ती कराया गया है और यह एक महत्पुन जानकारी है कि जब लोगों को वहां से रेस्क्यू किया जा रहा था उस वक्त तक कोई आधिकारिक सीगर नहीं आया था मृत्यू का लेकिन अस्पताल पहुंचने के बाद जब उनका ट्रिट्मेंट शुरू हुआ जब यह जानकारी अस्पतालों की उस सामने आ हैं जो बहुत गंभीर रुप से घाल है और उनको बचाने के लिए डॉक्टरों की जो टीम है वो लगातार कोशिश कर रही है और 120 से जादा ऐसे लोग हैं जो इंजर्ड हुए हैं अलाकि वो क्रिटिकल नहीं है तो अभी अस्पताल की ओर से या राज्य सरकार की ओर से या कोशी कोट जीला प्रशाशंग की ओर से यही जानकारियां सामने आ रही है अब रेक यही बताया जा रहे हैं लेकिन आशंका जरूर गत्त की जा रही है कि कुछ आकड़ा जो है मौत का वो और बढ़ सकता है जी शुक्रिया पूरी जानकारी देने के लिए तो लेंडिंग दर्म्यान जे आ दुरकटना सरजाई कोशी कोड़ खाते याने जेमा चाउद लोकों ना पुत्युत है हो नहीं जानकारी सामेहावी रही रही छे वधू कितला कलोको पर विजाक रस शे जमनी सारवार चाली रही रही शे आ दुरकटना मा बनने पाइलट ना पर मौत था तो NDRF नी टीम पन हाल बचाउद कामगरी मा जोड़ाई चुकी शे भारे वर्सादना कारणे सांजे साड़ा साथ वा गैनार्सा मा आ दुरकटना बनी है दी